स्टॉक मार्केट में बाइंग तो हर कोई कर लेता है, लेकिन मेन दिक्कत आती है आजकल, क्योंकि आजकल जो सारे अकाउंट्स हैं, सारे डीमैट अकाउंट जो हैं वो ऑनलाइन खुलते हैं। तो मेन जो दिक्कत आती है ना वो आती है सेलिंग में, और वो हमारे को बार बार जो है cdsl tpin verification करनी पड़ती है अपने कोई भी शेयर को सेल करने के लिए। और वो भी आजकल जो है जैसे अपस्टॉक्स हो गया, ज़ीरोधा हो गया, एंजल हो गया, क्योंकि ये इस टाइप के जो भी सारे अकाउंट्स हैं वो सारे ऑनलाइन खुलते हैं और उनमें जब हम कोई भी शेयर को सेल करने जाते हैं, क्योंकि हमारी फिजिकल वेरिफिकेशन वहाँ पर नहीं हुई होती, जिसकी वजह से हमारे को रोज़ जो है cdsl tpin डालनी पड़ती है। और उसके बाद हमारे को डेली अगर हमारे को कोई भी शेयर सेल करना है, और ये दिक्कत जो है ज़्यादातर उन लोगों के साथ आती है जो स्टॉक मार्केट में ट्रेडिंग करते हैं। मेरे जैसे लोगों को जो स्टॉक मार्केट में रेगुलर बेसिस पर परचेजिंग और सेलिंग करते रहते हैं, उनके लिए ये cdsl tpin वाली जो वेरिफिकेशन का काम है ना वो काफ़ी सिरदर्दी वाला हो जाता है। उसमें हमारे को बार बार डेली बेसिस पर जब सुबह उठो कोई भी शेयर सेल करना हो, हमारे को पहले cdsl tpin की वेरिफिकेशन करनी पड़ती है। उसके बाद 3-4 टाइप के तो OTP आते हैं, क्योंकि डेली डेली हमारे को tpin तो याद रहती नहीं, फिर रोज़ फॉरगॉट करो, फिर उसके बाद ये सारा लंबा प्रोसीजर हो जाता है, जिसके बाद जो हमारे को जिस रेट पर शेयर सेल करना होता है वहाँ से वो वैसे ही इधर उधर हो जाता है, वहाँ पे वो हमारे को उस रेट पर देखने को ही नहीं मिलता। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपकी इस दिक्कत को दूर करने वाले हैं और आज हम cdsl tpin verification को परमानेंटली कैसे ख़त्म करें। तो आज की वीडियो में हम angel broking में जितने भी लोगों को cdsl tpin verification का पचड़ा लगता है उन लोगों के लिए, एंजल वन के क्लाइंट्स के लिए जो है आज की वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में हम एंजल वन के cdsl tpin verification के प्रोसेस को जो है परमानेंटली ख़त्म करने वाले हैं। तो उसके लिए हम चलेंगे अपनी स्क्रीन पर और मैं आपको सारा कुछ पूरा प्रोसेस जो है एक एक स्टेप जो है मैं वो करके दिखाने वाला हूँ। तो बने रहिए दोस्तों वीडियो के साथ और वीडियो को एंड तक पूरा ज़रूर देखना। बट उससे पहले अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए तो मोस्ट welcome. मेरा नाम है तुषार बुद्धिराजा और स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने चैनल fintech gurukul पर। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो जल्दी से नीचे दिए बटन पर क्लिक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए इस चैनल को। साथ ही में बने बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करें ताकि जैसे इस चैनल पर कोई भी वीडियो अपलोड होती है तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक जो है सबसे पहले पहुंच जाए और आप किसी भी इंपॉर्टेंट वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें। और अगर अभी तक आपने इस ब्रोकर के साथ अपना डीमैट अकाउंट नहीं खोला तो उसका लिंक भी जो है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जल्दी कीजिए और डिस्क्रिप्शन में जाकर लिंक पर क्लिक करें और 2-5 मिनट का काम है, अपनी KYC complete करते ही आपका जो है इस ब्रोकर के साथ डीमैट अकाउंट ओपन हो जाएगा और आप भी फिर ट्रेडिंग और इन्वेस्टिंग के मज़े ले सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब बिना किसी इधर उधर की बातों के सीधा चलते हैं अपनी स्क्रीन पर और देखते हैं पूरा प्रोसेस। तो चलिए दोस्तों, अब हम आ गए अपनी स्क्रीन पर और जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैंने अपना एंजल वन का अकाउंट जो है वो लॉगिन कर लिया है। आपको भी इसी टाइप से प्रोसीजर फॉलो करना है। आपको भी अपने एंजल वन के अकाउंट को लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद ये तो आपके सामने डैशबोर्ड आ जाएगा और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक क्वेश्चन मार्क बना हुआ है। आपको इस क्वेश्चन मार्क पर क्लिक करना है और उसके बाद आपको यहाँ पर हेल्प सेक्शन में भेज दिया जाएगा। उसमें आपको यहाँ पर मेंशन करना है POA।
तो आपको पहला ही क्वेश्चन मिलेगा what is the power of attorney. तो आपको इस फॉर्म पर क्लिक करना है। अब आप देख सकते हो कि आपको इसमें काफ़ी सारे कुछ क्वेश्चन नज़र आ रहे हैं, बट यहाँ पर आपको फॉर्म जो है वो देखने को नहीं मिल रहा। तो अब आप यहाँ पर किस टाइप से काम कर सकते हैं, यहाँ पर लिखा है कि आपको ये, आप जैसे जैसे नेक्स्ट क्वेश्चन करते जाएंगे ना, आपको इसमें चीज़ें समझ आती जाएंगी कि क्यों हमारे को power of attorney करना चाहिए। हालांकि ये कंपलसरी प्रोसेस नहीं है, बट फिर भी जिन लोगों को डेली बेसिस पर जो ट्रेड करते हैं ना, उनके लिए काफ़ी दिक्कत वाला काम हो जाता है। तो आपको यहाँ पर जो ये चौथा क्वेश्चन है ना, where can I find POA form on mobile app, आपको इस टाइप से प्रोसेस करना है। आपको यहाँ पर जैसे कि लिखा हुआ है कि at present they don't have POA form online, तो आपको यहाँ नीचे जो राइट टू अस वाला ऑप्शन है ना, यहाँ पर क्लिक करना है और आपको यहाँ पर मेंशन कर देना है कि POA form चाहिए आपको, क्वेरी और रिक्वेस्ट जो है रेज करनी है और आपके 48 घंटे के अंदर अंदर जो है आपकी मेल आईडी पर POA form आ जाएगा। बाकी अगर आपको कोई कंफ्यूजन रहती है तो आपके लिए ना मैं इस PDF का लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ताकि आप कोई गलत फॉर्म डाउनलोड करके और कोई गलत फॉर्म ना भेज दें, जिसकी वजह से आप फिर बाद में कोसोगे कि भाई मेरा ये फॉर्म गलत डाउनलोड हो गया और उसकी वजह से मेरा पूरा प्रोसेस जो है वो इतने टाइम लेट हो गया। तो इस कन्फ्यूजन को दूर करने के लिए मैं आपके लिए ये PDF का लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप डायरेक्टली उस फॉर्म पर क्लिक करके, उस PDF के लिंक पर क्लिक करके जो है ये फॉर्म डाउनलोड करके और अपना प्रोसेस जो है कंप्लीट करवा सकते हैं। उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी और जिस चीज़ों में आप फंस रहे हैं उस चीज़ का सॉल्यूशन जो है आपको इस वीडियो में मिल गया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक करना और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी कमेंट, कोई भी सजेशन, कोई भी क्वेरी है तो वो आप नीचे कमेंट सेक्शन में अपनी पूछ सकते हैं, या अपने कोई रिव्यूज़ देने हैं तो वो भी आप नीचे कमेंट सेक्शन में शेयर कर सकते हैं। और ये वीडियो को आप जो है ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि जिन लोगों को भी CDSL tpin verification में दिक्कत आती है इस ब्रोकर के साथ, तो वो लोगों को भी इसका सॉल्यूशन मिले, एक परमानेंट सॉल्यूशन मिले और उसके बाद जो है वो इस सिरदर्दी से बच पाए। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो को हम यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए मैं तुषार बुद्धिराजा आपसे लेता हूँ इजाज़त। Bye bye and take care.